हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Kaajal Mangukiya, practising gynaecologist, obstetrician and IVF specialist from Orchid Hospital and IVF centre Surat. आज हमारा यह जो सेशन है, जो Q&A session है फ्रेंड्स, एवरी मंथ का जो फर्स्ट फ्राइडे होता है वह दिन हम आपके जो क्वेरीज होते हैं, जो आपने कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस पूछे हैं, वह सभी के आंसर लेके आते हैं। तो आज हम बात करते हैं, काफ़ी हमारे जो वीडियोस हैं आईयूआई पे, वहाँ पे काफ़ी सारे कमेंट्स आए हैं। तो उसी में से एक क्वेश्चन है कि मैम मेरा आईयूआई हुआ है और मैं सिलाई काम करती हूँ, मेरे पास जो मशीन है वो पैरों वाली मशीन है, तो क्या यह मशीन मैं चला सकती हूँ या नहीं? तो फ्रेंड्स, जैसे आपका आईयूआई का ट्रीटमेंट ऑलरेडी हो चुका है, जनरली आईयूआई ट्रीटमेंट के बाद at least next 48 hours to 72 hours, क्योंकि हमने वहाँ पे स्पर्म्स रखे हैं, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आईयूआई का जो ट्रीटमेंट है यूट्रस के अंदर वॉश स्पर्म जो होते हैं वह रखे जाते हैं। तो आपको कोई भी प्रकार का ऐसा काम नहीं करना है जिससे आपके पेड़ू के भाग में प्रेशर आए या तो आपका जो यूट्रस है उसके कॉन्ट्रैक्शंस यानी कि क्रैम्प्स आपको आते हैं, तो इस वजह से आपके जो सक्सेस रेट होते हैं वह थोड़े कम हो सकते हैं। और जैसे यहाँ पे आपने पूछा है कि मशीन जो पैरों वाली मशीन है वह भी आप नहीं चलाएंगे तो आपके लिए ही अच्छा रहेगा। और जनरली आईयूआई ट्रीटमेंट के बाद 15 टू 20 डेज़ के बाद आपका यूरिन Pregnancy टेस्ट किया जाता है। एक बार सब कंफर्मेशन हो जाता है, उसके बाद आपके जो भी कंसल्टिंग डॉक्टर हैं जिनको आप कंसल्ट कर रहे हैं उनके गाइडेंस से आप आगे ध्यान रख सकते हैं। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन है कि मैम मुझे भी फाइब्रॉइड की गांठ है और वह 9 सेंटीमीटर की है, तो क्या करना चाहिए? सो, यदि 9 सेंटीमीटर की फाइब्रॉइड की गांठ है, जैसे आज मेरे पास ओपीडी में भी एक पेशेंट आया था कि जिनका ऑलरेडी अभी 8 मंथ्स का बेबी है, 8 महीने पहले उनका सिजेरियन सेक्शन हुआ है और उनको भी 9 सेंटीमीटर की गांठ है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है कि आपको कोई भी सिम्टम्स यदि है, जैसे फाइब्रॉइड की वजह से आपको हैवी ब्लीडिंग हो रही है, ब्लीडिंग के समय बहुत ही क्लॉट्स जा रहे हैं, ब्लीडिंग आपकी जो है 7 से 10 दिन तक चालू रहती है, 15-15 दिन में ब्लीडिंग आ रही है, आपका हीमोग्लोबिन कम हो रहा है, आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन बार बार खून चढ़ाने की ज़रूरत पड़ सकती है, तो यदि ऐसे कोई सिम्टम्स है तो 100% आपको एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल यह फाइब्रॉइड रिमूव करवाना चाहिए। लेकिन काफ़ी बार ऐसा होता है कि सब सीरोजल फाइब्रॉइड होते हैं। फाइब्रॉइड की सर्जरी जो है उसका decision even the location of the fibroid, कि यदि फाइब्रॉइड की जो पोजीशन है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यूट्रस जो है उसके 3 लेयर्स होते हैं, तो यदि सबसे बाहर के लेयर में फाइब्रॉइड की गांठ है, कोई भी तकलीफ़ नहीं हो रही है पेशेंट को, तो देर इज़ नो इमरजेंसी, मतलब कोई इमरजेंसी नहीं है कि आप इमीडिएटली फाइब्रॉइड की सर्जरी करवाएं। आप हार्मोनल थेरेपी भी ले सकते हैं ताकि फाइब्रॉइड की साइज़ कम हो जाए। और इन केस एनी टाइम आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, जैसे मैंने पहले बताया जो सिम्टम्स है उसमें से कोई भी प्रकार के सिम्टम आ रहे हैं, तो any time you can go for the surgery. यहाँ पे क्वेश्चन है कि मैम डॉक्टर मुझे after embryo transfer five to six days के बाद स्पॉटिंग हुई है, आफ्टर सेवन डेज़ मुझे सडनली हल्के चक्कर आ रहे हैं, sometimes little bit stomach pain और क्रैम्प्स भी हुए हैं। मैंने आफ्टर नाइन डेज़ ही चेक कर लिया, result are negative. Please suggest this symptoms, is it any good sign और just medicine impact? Please reply and yes to two to three days से ब्रेस्ट में भी पेन हो रहा है और लाइट टेंडरनेस भी फील हो रही है। तो यहाँ पे जैसे आप बताया है कि एम्ब्रियो ट्रांसफ़र के पाँच से छः दिन के बाद आपको स्पॉटिंग हुई है, तो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र के बाद जनरली जो स्पॉटिंग होती है it is a good sign. काफ़ी बार इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कहते हैं हम उसको। और जैसे यहाँ पे आपने बताया कि नाइन डेज़ में ही आपने चेक कर लिया है यूरिन Pregnancy टेस्ट करके, तो फ्रेंड्स आपके जो भी डॉक्टर हैं या तो जहाँ पे भी आपका आईवीएफ का ट्रीटमेंट हुआ है, वह डॉक्टर ने ऑब्वियसली आपको एक डेट दिया होगा कि यह डेट को जो आपका खून का टेस्ट होता है बीटा एचसीजी का, उसके लिए बुलाया ही होगा, तो वही समय पे आप जाइए और बीटा एचसीजी टेस्ट कराएं। आ, मेरी एक एडवाइस है जो भी व्यूअर्स है हमारे या तो जो भी पेशेंट्स हैं जिनका ऑलरेडी आईवीएफ ट्रीटमेंट हो चुका है या तो आईवीएफ ट्रीटमेंट चल रहा है, इन बिटवीन आप बार बार यूरिन Pregnancy टेस्ट ना कीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली उससे आपको साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिकली आप डिस्टर्ब हो जाते हैं। Nine days is too early कि आप यूरिन Pregnancy टेस्ट करके उसमें Pregnancy है या नहीं वह कंफर्म करें। और इसके लिए बेस्ट है कि आप जो डॉक्टर के पास जा रहे हैं वो जो गाइडेंस दे रहे हैं वही हिसाब से आप चलिए, तो आपको भी मानसिक तौर पे भी एक राहत मिलेगी। दूसरे आपके जो सिम्टम्स है कि ब्रेस्ट में भी थोड़ा हैवीनेस लग रहा है, तो यह सारे symptoms as a hormonal hormones आपको ऑलरेडी दिए गए हैं उसकी वजह से भी हो सकता है। इवन पेशेंट कंसीव करता है तो initially first three months of pregnancy में भी ऐसे सिम्टम्स आते हैं कि ब्रेस्ट हैवी हो जाते हैं, टेंडरनेस फील होता है। इवन पीरियड आने के पहले भी आपको कभी-कभी ऐसे because of hormonal imbalance ऐसे सारे सिम्टम्स आ सकते हैं। तो यहाँ पे आपके लिए आंसर यही है, wait and watch and go for beta HCG. Generally after fifteen days of embryo transfer हम बीटा एचसीजी टेस्ट सजेस्ट करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि मैम uh, मेरा आईयूआई थ्री डेज पहले हुआ है, और आ, किसी कारण से हम रिलेशन नहीं बना पाए हैं तो क्या आईयूआई फेल हो जाएगा? प्लीज़ मैम रिप्लाई कीजिए। सो फ्रेंड्स, आईयूआई ट्रीटमेंट आपकी जब होती है तो उसमें जो वॉश स्पर्म्स होते हैं उसको यूट्रस के अंदर रखा जाता है। अभी generally on a safer side after IUI हम एडवाइस करते हैं कि इफ़ पॉसिबल तो आप 24 टू 48 आवर्स, 24 आवर्स में जनरली कि एक बार नेचुरल रिलेशन रख लेना। बट किसी कारण से अगर नेचुरल रिलेशन रखना पॉसिबल नहीं हुआ है तो फ्रेंड्स घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आईयूआई में जो स्पर्म्स हम रखते हैं वह यूट्रस के अंदर रखे जाते हैं और स्पर्म्स जो है उसका जो लाइफ स्पैन है या तो स्पर्म्स अंदर जो ज़िंदा रहते हैं यूट्राइन कैविटी में और फेलोपियन ट्यूब्स में, that is up to 48 to 72 hours. तो एक बार आईयूआई हुआ है तो it is not always compulsory कि आपको नेचुरल रिलेशन रखना ही है। क्वेश्चन आया है कि मैम पीरियड आने के बाद क्या लड़की की हाइट नहीं बढ़ती है? तो फ्रेंड्स, लड़कियों में जनरली जिसे हम मिनार्की कहते हैं, प्यूबर्टी कहते हैं, एक बार प्यूबर्टी अचीव होती है या तो आप जैसे प्यूबर्टी के जो तीन फेजेस होते हैं कि first is the breast bud development, उसके ऑलमोस्ट वन टू टू इयर्स के बाद लड़की के पीरियड्स स्टार्ट होते हैं। सेकेंड फेज़ जो होता है that is थलार्की, यानी कि जो हेयर डेवलपमेंट होता है, प्यूबिक हेयर डेवलपमेंट वगैरह होता है। और लास्ट जो फेज़ होता है जिसमें उनको पीरियड्स आना स्टार्ट हो जाता है। तो जो भी लड़कियां होते हैं उनका यह ग्रोथ स्पर्ट होता है वह थोड़ा वेरी करता है। इवन पीरियड्स आने के बाद भी काफ़ी बार हमने देखा है कि सडनली ही लड़कियों की हाइट बढ़ जाती है। So that is because of the growth spurt. So हमारे एक पेशेंट है जिनका ऑलरेडी आईयूआई ट्रीटमेंट चल रहा है, तो उनका क्वेश्चन था कि मैम मेरा ऑलरेडी लेज़र हेयर रिमूवल ट्रीटमेंट चल रहा है, तो क्या आईयूआई ट्रीटमेंट के दौरान या तो आईयूआई ट्रीटमेंट करवाने के बाद लेज़र हेयर रिमूवल करवा सकते हैं या नहीं? तो फ्रेंड्स जनरली कैसा होता है कि लेज़र हेयर ट्रीटमेंट जो होती है, जो भी पेशेंट है जो प्लानिंग फेज़ में है उनको जनरली हम अवॉइड करने के लिए कहते हैं। स्पेशली जो महिला प्रेग्नेंट है उनके लिए तो completely it is no for the laser hair treatment. और इन केस जैसे जो हमारे पेशेंट है कल ही उनका सवाल था कि आईयूआई ट्रीटमेंट चल रही है, उस दौरान लेज़र ट्रीटमेंट करवाए या नहीं करवाए, तो आपके लिए भी वही जवाब है कि स्पेशली आपको पता है आपका आईयूआई या तो आईवीएफ ट्रीटमेंट चल रहा है, जनरली इसमें हम हार्मोनल ट्रीटमेंट्स भी देते हैं, हार्मोनल टैबलेट्स देते हैं, इंजेक्शंस देते हैं, तो इस दौरान हार्मोनल इम्बैलेंस होने के भी चांसेस रहते हैं। तो आप लेज़र हेयर ट्रीटमेंट ना करवाए तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उसकी जो इफ़ेक्टिवनेस होती है वह काफ़ी कम हो जाती है। तो आप ट्रीटमेंट करवा रहे हैं लेकिन उसका फ़ायदा जो आपको मिलना चाहिए लेज़र हेयर रिमूवल, वह इतना अच्छे से बेनिफिट नहीं मिल पाता है। प्लस कि आप जैसे Pregnancy इन केस कंसीव करते हैं तो उसके जो भी माइनर रेडिएशंस वगैरह रहते हैं उसकी वजह से भी Pregnancy में या तो आने वाले बच्चे में भी कोई तकलीफ़ ना आए, वह सारे रिस्क ना लेते हुए it is always better to avoid the laser hair removal treatment during IUI और आईवीएफ ट्रीटमेंट और during pregnancy. Thank you friends for watching this video. आप हमने जो क्वेश्चंस लिए हैं, हो सकता है कि आपके कोई नियर डियर में भी ऐसे ही कुछ क्वेरीज हो, तो यह वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारी जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए। और कोई भी क्वेरीज़ है हमारे कोई भी वीडियोस में आपको लगता है कि इसके रिलेटेड आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चंस है तो आप ज़रूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। और ऐसे ही हम every month first Friday Q and A session में मिलते रहेंगे। Thank you friends.